हेलो एवरीवन, सो आप सुन रहे हैं junooni mafia ki talab। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर सिक्स, आरोही के साथ बदतमीजी। आरोही ने उस और जाने के लिए जैसे ही अपने कदम बढ़ाए तो किसी ने पीछे से उसकी पतली सी कलाई को कसकर पकड़ लिया। आरोही झट से पीछे मुड़ी तो आ, उसके सामने एक अधेड़ उम्र का आदमी खड़ा था। उसको देख पता चल रहा था कि वो काफ़ी ऊँचे खानदान का मालूम पड़ता है और इस वक्त उसने काफ़ी शराब भी पी हुई थी। आरोही उसे देख थोड़ा डर गई क्योंकि वो आदमी उसके बेहद करीब खड़ा हो गया था, जिससे आरोही की आरोही को उसकी साँसें तक अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी, जिससे उसे बहुत अजीब लग रहा था। उस आदमी ने आरोही को एक झटके से अपने पास खींचा और बड़े ही गंदे अंदाज पे बोला, तुम जैसी लड़की इस पार्टी में अकेले अकेले अच्छी नहीं लग रही है। तुम कहो तो मैं तुम्हें कंपनी दे सकता हूँ। आरोही को उस आदमी की बात सुन डर लग रहा था, पर उससे ज़्यादा गुस्सा आ रहा था क्योंकि उसे पहले कभी भी किसी ने इस तरीके से बात नहीं करी थी और ना ही उसे इस कभी किसी तरह छुआ था। आरोही ने गुस्से से अपना हाथ छुड़वाते हुए उस आदमी से कहा, अगर आपको अपने हाथ के दो टुकड़े घर नहीं ले जाना है तो मेरा हाथ छोड़ दीजिए। इतना कह आरोही ने गुस्से से उस आदमी को घूरता घूरा तो उस आदमी की झुर्री भरी चेहरे पे मुस्कान आ जाती है और वो कहता है, मुझे जंगली बिल्ली बहुत पसंद है। उस आदमी के बात सुन अब आरोही को गुस्सा आ गया। ना जाने उसमें कहाँ से इतनी हिम्मत आ गई कि उसने अपना दूसरा हाथ उठाकर एक ज़ोरदार थप्पड़ उस आदमी के गाल पर रसीद कर दिया और बोली, be in be in be in your limit uncle, मुझे आप जैसे लोगों से मुंह लगने का कोई शौक़ नहीं है। थप्पड़ पड़ते ही वो आदमी अपने गालों पर हाथ रखता है। उसकी आंखें लाल हो गई थी। वो गुस्से से को गुस्से को गुस्से से गुर्राने लगा। पूरे हॉल में एकदम से शांति पसर गई। हॉल में मौजूद सबकी नज़र बस आरोही पर टिक गई। वहीं उस क्लास के रूम में जहाँ मीटिंग अब ख़त्म हो चुकी थी कि तभी उस रूम का डोर ओपन हुआ और एक आदमी अंदर आया और अर्श के कान में कुछ कहने लगा, जिसे सुन अर्श परेशान हो गया। उसने एक नज़र रिशान को देखा और थोड़ा झुककर उसके कानों में कुछ बोला, जिसे सुन रिशान की मुट्ठी भीज गई, उसके हाथों के नसें फूल गई, उसकी आंखें लाल हो गई और वो गुस्से से बोला, व्हाट द हेल, ये क्या हो रहा है मेरे होटल में? यहाँ just check it. Arsh, yes boss, yes boss, please आप यहीं रहे, मैं देखता हूँ। इतना कहकर अर्श तुरंत रूस रूम से निकल गया। वो इतने जल्दी में था कि वो डोर बंद करना भूल गया। इधर उस आदमी ने गुस्से से आरोही का हाथ पकड़कर अपने करीब खींचा और आदमी की पकड़ आरोही के हाथ पर बहुत सख्त थी, जिस वजह से आरोही को उस आदमी से डर लगने लगा। आज तक उसने एक मच्छर तक नहीं मारा होगा, पर आज जाने कैसे उसमें इतनी हिम्मत आ गई थी कि उसने एक आदमी पर हाथ उठा दिया था। पर इसमें आरोही की कोई गलती नहीं थी। उस आदमी ने गुस्से से कहा, तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे मारने की? तू दो कौड़ी की लड़की ने मुझ पर हाथ उठाया, अब देख मैं तेरे साथ क्या करता हूँ। इतना कह वो आदमी आरोही के चेहरे के करीब आने लगा तो आरोही उसकी पकड़ से छूटने की कोशिश के लिए ज़ोर से चिल्लाई, मुझसे दूर रहो, मेरे पास मत आना वरना। आरोही की आंखों में अब आंसू झर-झर बहने लगे थे। एक साथ उसके दिमाग में कई सारी बातें चलने लगी थी कि उसने रीत की बात क्यों मानी, वो यहाँ पर क्यों आई, अगर वो यहाँ नहीं आती तो उसके साथ ऐसा कुछ नहीं होता। आरोही के रोने की आवाज़ इतनी तेज़ हो गई थी कि वो हर तरफ गूंजने लगी, क्योंकि सब खामोश होकर तमाशा देख रहे थे। वहीं जैसे ही आरोही की आवाज़ उस क्लास के कमरे में बैठे रिशान के कानों में गई, अचानक से उसका ध्यान अब सीधा उस आवाज़ की ओर चला गया। जैसे जैसे आरोही की आवाज़ बढ़ते जा रही थी, अंदर बैठे उस शैतान की बेकरारी बढ़ने लगी। वो खुद नहीं चाहता था क्यों, पर उसे अब इस आवाज़ को नज़दीक से सुना था। जब उसे और सहन नहीं हुआ तो वो अपनी जगह से उठा, उठ खड़ा हुआ। उसके उठते ही सब गार्ड्स चौकन्ना हो गए। आर आर एस आर अपने लंबे कदमों के साथ बाहर जाने लगा और उसके सभी गार्ड्स उसके पीछे पीछे चलने लगे। जैसे ही आर एस आर उस हॉल में पहुँच पहुँचा, उसके आते ही जब सब लोगों का अटेंशन उस शैतान पर चला गया, पर उस शैतान की नज़र तो सामने खड़ी उस लड़की पर थी जिसका जिसकी पीठ उसकी तरफ थी। वहीं आरोही को अब कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे, कैसे बचे, कि तभी उसकी नज़र अपने पास में रखी एक वाइन की बॉटल पर गई। उसने तुरंत वो बॉटल उठाई और बिना कुछ सोचे समझे उस बॉटल से उस आदमी के सर पर वार कर दिया। आरोही ने सीधा उसके सर पर मारा था, जिस वजह से उस आदमी ने आरोही का हाथ छोड़ दिया और अपने सर को पकड़ लिया। आरोही के हाथों से अब वो बॉटल छूट कर नीचे गिर गई। वो डर के डर से अपने कदम पीछे की ओर लेने लगी। बस उसे अब यहाँ से निकलना था। इस बात से बिल्कुल अनजान कि उसके उसकी उसका पीछे बढ़ता हर एक कदम उसकी ज़िंदगी में क्या तूफान लाने वाला है। पर वो अपने आप को संभाल नहीं पाई, जिस वजह से वो गिरने लगी कि तभी आरोही को किसी ने अपनी दो सख्त मजबूत पाँव में थाम लिया।
अपने आप को किसी के बाहों में पाकर आरोही और डर गई। वो झट से पीछे मुड़ी तो सा, उसके सामने और कोई नहीं आर एस आर खड़ा था। जैसे ही रिशान आरोही का चेहरा देखा उसकी नज़र बस उसके चेहरे पर अटक सी गई। वहीं आरोही ने जैसे ही अपने सामने खड़े आदमी को चेहरा देखा वो डर से काँप उठी। आर एस आर काफ़ी हैंडसम था पर इस वक्त उसका चेहरा बिल्कुल सख्त था जिसे देख आरोही की साँसें अटक सी गई। सो, कैसा लगा आपको आज का चैप्टर? कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड मैंने आज आपके लिए टू चैप्टर अपलोड कर दिया। सो या एंजॉय।